नमस्कार मित्रों, vastu gyan club में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार, जय जिनेंद्र। मित्रों, आज हम जानेंगे दिशा का ज्ञान। क्यों दिशा का ज्ञान क्यों जरूरी है? दिशा का ज्ञान इसलिए जरूरी है क्योंकि जब हम किसी भी भूमि पर कोई भी भवन का निर्माण करेंगे तो हमें पता होना चाहिए कि इनमें दिशाएं कहां पर स्थापित हैं। दिशाएं होती हैं दस। कितनी होती हैं मित्रों? मित्रों दिशाएं होती हैं दस। दस दिशाएं कौन कौन सी? पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, आग्नेय, नैऋत्य, वायव्य, ईशान, आकाश और पाताल। आकाश और पाताल मतलब भूमि। यह दो दिशाएं सभी को आसानी से ज्ञात होती हैं, लेकिन जो आठ दिशाएं हैं हम उनको आज ज्ञात करना आपको बताते हैं कि आप एक कागज के ऊपर उन आठ दिशाओं को कैसे स्थापित करेंगे। चलिए मित्रों, पहले आपको बता दूं कि आप अपनी भूमि पर सबसे पहले जिस ओर से सूर्य का उदय होता है उस ओर आप अपना मुख करके खड़े हो जाएं। जिस ओर से सूर्य का उदय हो रहा है उस ओर मुख करने के बाद आप अपने हाथों को इस तरह से सीधा फैला लें। मित्रों, जब आप इस तरह से अपने हाथ फैलाकर खड़े होंगे तब आप जानेंगे कि जो आपके बाएं हाथ की ओर की दिशा है वो है उत्तर, और जो दाएं हाथ की ओर की दिशा है वो है दक्षिण, और आपके पीठ की ओर की जो दिशा है वो है पश्चिम। इस तरह से आपको चार प्रमुख दिशाएं प्राप्त हो जाएंगी। मित्रों, इनके अलावा जो और ईशान, आग्नेय, नैऋत्य और वायव्य, यह चार उपदिशाएं हैं। मैं आपको बता देता हूं कि उन्हें हम कैसे निर्धारित करें। चलिए, मैंने एक डायग्राम यहां पर बनाया हुआ है। इस डायग्राम के माध्यम से आपको बताता हूं कि हम दिशाओं का निर्धारण कैसे करेंगे। मित्रों, हमारी पृथ्वी 360 डिग्री के व्यास पर स्थित है। पृथ्वी का जो व्यास है वो 360 डिग्री का है। तो जो चार प्रमुख दिशाएं हैं वो आमने सामने ठीक 90-90 डिग्री के कोण पर स्थापित हैं। चार दिशाओं को 90 डिग्री से हम गुणा करते हैं तो 360 डिग्री मिलता है। इन दिशाओं के बीच में 45 डिग्री पर हमारी उपदिशाएं स्थापित हैं। जैसे उत्तर और पूर्व के बीच में हम 45 डिग्री पर जो दिशा बनाते हैं, स्थापित करते हैं, वो कहलाती है ईशान। ठीक इसके नीचे पूर्व और दक्षिण के बीच में 45 डिग्री के अंश पर आग्नेय दिशा स्थित है। ऐसे ही दक्षिण और पश्चिम के बीच में 45 डिग्री के अंश पर नैऋत्य दिशा साउथ वेस्ट स्थित है। ऐसे ही पश्चिम और उत्तर के बीच में 45 डिग्री पर वायव्य दिशा मतलब नॉर्थ वेस्ट स्थित है। मित्रों, ये आठ दिशाओं के ज्ञान हमने प्राप्त हो गए। हर दिशा का अपना अपना एक स्थान होता है। हम कैसे निर्धारित करें कि उत्तर दिशा जहां से गुजर रही है क्या वही उत्तर है? नहीं, उसका अपना एक दायरा होता है, अपना एक स्थान होता है। कैसे? हमने मित्रों ज्ञात की चार प्रमुख दिशाएं और उनके बाद चार उपदिशाएं, तो ये होती हैं आठ दिशाएं। आठ दिशाओं को हम 360 डिग्री से डिवाइड करते हैं तो 45 डिग्री आता है। मतलब हर दिशा का जो स्थान होता है, जो जोन होता है, वो 45 डिग्री का होता है। कितने डिग्री का? 45 डिग्री का। ऐसे ये 45 डिग्री की आठ दिशाएं होती हैं, तब मिलकर के बनता है 360 डिग्री। कैसे? ये उत्तर दिशा है। उत्तर दिशा के ठीक साढ़े बाईस अंश पर हमने एक दिशा यहां पर स्थापित की है और उत्तर के ठीक साढ़े बाईस अंश डिग्री पर पूर्व की ओर एक दिशा और स्थापित की है। ऐसे ये साढ़े बाईस डिग्री और ये साढ़े बाईस डिग्री मिलाकर के बनते हैं 45 डिग्री, 45 डिग्री। तो ये 45 डिग्री का जोन जो कि सेंटर पॉइंट से शुरू होता है, वो यहां पर जो आपकी भूमि की बॉर्डर है, जो भूमि की सीमा है, उस सीमा तक जाकर के ये 45 अंश तक की जगह उत्तर दिशा कहलाएगी। ठीक इसी तरह ईशान के तरफ हम चलते हैं तो ये ईशान के साढ़े बाईस डिग्री उत्तर की ओर और ईशान से साढ़े बाईस डिग्री पूर्व की ओर, इस तरह से ये 45 अंश का जो स्थान है यह ईशान दिशा कहलाती है। इसी तरह पूर्व के तरफ जब जाते हैं तो पूर्व से ईशान की ओर साढ़े बाईस डिग्री और पूर्व से आग्नेय की ओर साढ़े बाईस डिग्री, इस तरह से ये 45 डिग्री का स्थान पूर्व दिशा का कहलाता है। ऐसे ही मित्रों आग्नेय से दाएं साढ़े बाईस डिग्री और बाएं साढ़े बाईस डिग्री, इस तरह से ये 45 डिग्री का स्थान, ये पूरा स्थान आग्नेय दिशा का कहलाता है। इसी तरह दक्षिण से आग्नेय की ओर साढ़े बाईस डिग्री, दक्षिण से नैऋत्य की ओर साढ़े बाईस डिग्री, इस तरह से ये स्थान 45 डिग्री का स्थान दक्षिण दिशा का कहलाता है।
ठीक, इसके बाद नैऋत्य दिशा है। नैऋत्य दिशा से पश्चिम की ओर साढ़े बाईस डिग्री और दक्षिण की ओर साढ़े बाईस डिग्री। ये 45 डिग्री का जो स्थान है ये नैऋत्य कहलाता है। मित्रों, इसके बाद आती है पश्चिम दिशा। पश्चिम से वायव्य की ओर और पश्चिम से नैऋत्य की ओर ये साढ़े बाईस डिग्री प्लस साढ़े बाईस डिग्री का टोटल होता है 45 डिग्री। ये 45 अंश का स्थान जो केंद्र से शुरू होता है, जो आपकी भूमि की सीमा तक जाएगा, ये स्थान कहलाता है पश्चिम दिशा। इसके बाद नंबर आता है वायव्य का। वायव्य दिशा मित्रों साढ़े बाईस डिग्री उत्तर की ओर और साढ़े बाईस डिग्री पश्चिम की ओर होती है। इस तरह से ये स्थान बनता है 45 डिग्री का और ये स्थान कहलाता है वायव्य दिशा का स्थान। मित्रों, ये टोटल आठ दिशाएं होती हैं। कितनी? कुल आठ दिशाएं। ऐसे 45 डिग्री के अंश से आठ दिशाएं जिनका कुल योग होता है 360 डिग्री, जो हमारी पृथ्वी का व्यास है। आज हमने जाना आठों दिशाओं का भूमि पर निर्धारण किस तरह से किया जाता है, और उसके बाद हमने एक और बात जानी कि इन दिशाओं में कितना स्थान किस दिशा को प्राप्त है। मित्रों, ये आठ दिशाएं और उनके स्थान मैंने आज आपको बताए। मैं अब आपसे अगले एपिसोड में मिलूंगा, जहां मैं आपको बताऊंगा कि इन दिशाओं में कौन से ग्रह, जो हमारे सात ग्रह और दो और ग्रह, ऐसे नौ ग्रह किन दिशाओं में कहां पर स्थापित हैं। मिलते हैं मित्रों हमारे अगले एपिसोड में। नमस्कार, जय जिनेंद्र, शुभ रात्रि।
नमस्कार मेरे मेहरबान दोस्तों, अब वक्त हो चला है छोटी छोटी जरूरी जरूरी बातों का। आइए मैं फिर से हाजिर हूं पी चंद्रवंशी, vastu gyan का खजाना लेकर vastu gyan club आपके प्रिय चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, अभी आपने जो वीडियो देखा प्रशांत मोदी जी का, उसमें उन्होंने दिशाओं के बारे में आपको बताया है। मुख्य रूप से दिशाएं चार होती हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और उसके बीच बीच में चार उपदिशाएं भी होती हैं, ईशान, आग्नेय, वायव और नैऋत्य। इस तरह से कुल मिला के ये आठ दिशाएं होती हैं। और ऐसा माना जाता है कि पूरब दिशा जो है वो पुरुषों के लिए बहुत उत्तम होती है और पश्चिम दिशा, उत्तर दिशा उत्तर दिशा महिलाओं के लिए बहुत उत्तर उत्तम होती है। बाकी दो दिशा पश्चिम और दक्षिण अधम मानी गई हैं। साथियों, मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूं कि पृथ्वी का अधिकांश भाग जल तत्व यानी पानी से बना हुआ है और मानव शरीर भी 75% जल तत्व से बना हुआ है। अतः पृथ्वी पर होने वाली किसी भी घटना या प्रक्रिया का प्रभाव मानव शरीर पर और मानव जीवन पर स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। अब महिलाओं का शरीर, उनके रक्त में अधिकांश मात्रा में जल पाया जाता है, इसलिए उनका शरीर कोमल होता है। ये जल तत्व का या पृथ्वी का ही प्रभाव है। पुरुषों में जल, पुरुषों के शरीर में जल कम मात्रा में पाया जाता है, इसलिए उनका शरीर थोड़ा कठोर और मजबूत होता है। ये जल तत्व का प्रभाव है, यानी पृथ्वी का प्रभाव है, यानी पृथ्वी का प्रभाव मानव जीवन पर, मानव शरीर पर देखा जा सकता है। साथियों, मैं आपसे को ये बताना चाहता हूं कि दिशाओं का जो ज्ञान है वो आपको अपडेट होना चाहिए। आठों दिशाओं का नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए। आठों दिशाओं के जो स्थान हैं, जैसे कि प्रशांत मोदी जी ने बताए हैं, वो आपको कंठस्थ याद होने चाहिए, ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो में, जिनमें हम दिशाओं का सीधा-सीधा उच्चारण करेंगे, आपको ठीक तरह से समझ में आ सके। तो मैं पी चंद्रवंशी vastu gyan club में आपका यह ज्ञान आपको देना चाह रहा था। Vastu Gyan Club में आप सभी का स्वागत है। आप अगर हमारे चैनल में जुड़ना चाहते हैं तो जितने भी वास्तुकारों के मोबाइल नंबर आपको दिख रहे हैं उन पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ में आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों को भी इसके बारे में बताएं। इसी आशा के साथ आपका पी चंद्रवंशी आपसे विदा लेता है। नमस्कार।